महा भारत, महा भारत, महा भारत, महा भारत की कहानी देता अगवाही देखो, गंगाय मुना का पानी चलो आज सुनाए तुमको, महा भारत की कहानी चलो आज सुनाए तुमको महा भारत की कहानी देता गवाही देखो गंगा यमुना का पानी चलू आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी धृत्राश्ट्र कहे एक एक करके मेरे पास तुम आओ हस्तिनपुर तुम्हारा है तुम अपना हक ले जाओ वासुदेव ने पहले आके फिर धृत्राश्ट्र को सीस जुकाया धृत्राश्ट्र ने रोका जब महराज कहना चाहा युधिष्ट्र जीता और में हराब वो महराज है ये जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी धृत्राश्ट्र कहे है वासुदेव क्या सोग पर कटना करना चाहो मेरे सौ पुत्रो के शवो को क्या याद ना करना चाहो वासुदेव कहे क्या पता वो जखम फिर से हरे हो जाए और महाराज की आत्मा को जखत जोर कर जाए इसलिए बीते दिनों की ना चाहिए याद दिलानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत की कहानी धृत्राष्ट्र ने फिर देखो वासुदेव को बतलाया मैं महाराज था तो कैसा था क्या तू देख न पाया मेरी सभा में भीश्म द्रोन और क्रिप के आसन थे न्यारे युव राज तुरियो धन थार संग में पुत्र थे सारे अब वो कुछ भी नहीं रहा ना घड़ी वो फिर से आनी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी फिर युधिष्टर ने आके धृत्राष्ट को सीस जुकाया आपके राज भवन में स्वागत है दृत्राष्ट में बतलाया युधिष्टर ने कहा आप ही महाराज है समझाया मैं तो आपका सीवक हूँ उसको ये बतलाया धृत्राष्टर कहे अक्षत्रिये हूँ मैं दान में राज नहीं पानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत महाभारत धृत्राष्टर ने कहा युधिष्ट स्यनुजों को बुलाओ भीमर जुनक सहदेव को मेरे पास ले आओ फिर भीम को धृत्राष्पर ने गले लगाना चाहा वासुदेव ने शाराकर भीम को समझाया वासुदेव कहे भीम को इसके पास नहीं चाहिए जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी वासुदेव ने शाराकिया भीम को अपना पुतला ले आओ इस पुतले को उठाके महराज की गोद में ले जाओ वासुदेव की मान भीम एक पुतला लेकर आया और उस पुतले का महराज से आलिंगन करवाया पुतला चकना चूर हुआ देख हुई है राने चलु आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत की कहानी महाभारत की कहानी महाभारत की कहानी दृत्राष्ट्रों ने लगा और माफी मांगनी चाही मैंने भीम की हत्या कर दी और उसको बतलाई वासु देव कहे भीम आपके पास ना ने दिया एक पुतला आपके पास भेजा और आपने तोड़ दिया आपके क्रोध की सीमा महराज मैंने थी जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत महाभारत घ्रित्राश्च्ड ने फिर अपना प्राईश्चित करना चाहा भीम ने कहा मुझे मार दो मैं आपकी शरण में आया गृत्राष्ट्र ने माफी मांगी भीम को गले लगाया फिर पाचु पांडवों ने आकर महराज को शीश जुकाया परवासु देव के रहते कहां पांडवों को होती कोई हानी चलू आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी चलू आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी फिर पांचु पांडवों के संकुंती गांधारी महले आई मेरे संगवासु देव भी है गांधारी को बतलाई फिर पांचु पांडवों ने गांधारी को सीस जुकाया हम एक बात ना भूल पाई धिश्टर ने बतलाया कैसे भीमने खून पिया ये कोई नहीं भूल पानी चलू आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी चलू आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत की कहानी गांधारी ने भीम को वतन बद था बतलाया दुश्या शन कलहू पीना उसका कर्तव्य बतलाया तुरियो धन की जंगा तोड़ी भीमने वचन दिया था इसे लिए तो भरी सभा में भीमने ये कहा था भरत वनस्ताप मान किया वो कीमत पड़ी चुकानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत भीमने उनका वधना किया दंड दिया बतलाया गौंधारी ने दंड देना अपराधना समझाया फिर धृत्राश्ट्र आया और उसने खुद को दोसी ठहराया उसने कहा मुझे श्राप दो मैं तेरा दोसी बतलाया अब सारी बातें छोड़ के चाहिए वन्वास को जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी अरजुन ने कहा आप पिता श्रीवन को फिर क्यूं जाए अतीत जाए तब वर्तमान आए उसको ये बतलाए कुंती ने कहा हम यतीत हैं हम खेहर ना पाए अरजुन कहे हे मात आप बिन हम यहाँ ना रह पाए धृत्राष्ट विदुर गांधारी कुंती हम सब तीत हैं जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी फिर विदुर ने भी खुद को बीता हुआ कल बतलाया युदिष्टर के राज अभिशेक तक रुकेंगे ये समझाया अतीत जब चला जाए तो वर्त मान वहाँ आए बितराश्टर कहे मैं हूँ अभागा वो मुझे क्यों न बुलाए मैं वो राजा जिसने देश से पहले पुत्र को मानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत धितराश्टर ने अपने आपको सुभ है बतलाया राजय विशेक नहीं होगा ये धिश्टर ने समझाया आप सिंगासन पे बैठे हो आप हो राजा बतलाया मैं पांडु का उत्राधिकारी था धितराश्टर ने बतलाया अब तुम आगे तुम्हारे शिर पे चाहिए ताज सजानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी दृत्राश्टर कहे हार गया वो अब राजाना बन पाए तुम आए तो न्याए का सूरज भी साथ में ले आए मुझे पता तुम धर्म राज हो अच्छा राज चलाओगे जो भूल मुझे से हुई है उसको ना दोहराओगे राजा देश से होता है ना देश राजा से जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत की कहानी अगले दिन युधिष्ट के राज भिशेक का दिन आया रिश मुनियों ने अभिशेक की आवासु देव ने मुकट पहनाया युधिष्ट ने सबसे पहले हस्तिनापुर को सीस जुकाया फिर उसने अपने पुर्वजों को प्राणाम करना चाहा मैं वचन देता हूँ हस्तिनापुर को नहोने दूंगा कोई हानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत महाभारत फिर महाराज युधिष्ट ने वासुदेव को सीस जुकाया वचन देता हूँ न्याय अन्याय में अंतर करूंगा बतलाया मानो कल्यान के कारिय करूंगा सब को ये बतलाया मैं राजा नहीं कसेवक हूँ सब को ये समझाया सबसे पहले हस्तिना पुर है मैंने ये है जानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी वासु देव को साथ सिमान के युधिष्टर ने कहना चाहा गर मुझ में कोई दोश है तो मेरे मूपे कहना समझाया युधिष्टर ने फिर खाली पड़े सिंगा सनों को सीस जुकाया कोई भीष्म कोई दोड़ तो कोई कर्ण कहे बतलाया ये सिंगासन रिक्त रहे ताकी इनकी आद रहे कुरबानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी युध में क्या क्या खोया है युधिष्टर ने बतलाया किसने क्या क्या बलीदान दिया सबको ये समझाया जो गए वो मेरे अपने थे न लोट के वो आएंगे फिर भी आपको बेहतर राजा मिले हम यही चाहेंगे जिसने जैसा कर्म किया वैसा ही फन है पानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी महाभारत युधिष्टर ने फिर देखो विदुर को प्रधान मंत्री बनाया भीम है युव राजर जुनसी माओं का रक्षक समझाया नकुल और से है देव मेरे अंग रक्षक है बतलाए और फिर कुरुशिरो मनी दृत राष्ट्र कुशीश जुकाए जेश्ट पिताश्री और गुरु भी है ये मैंने जानी चलो आज सुनाए तुमको महा भारत की कहानी देता अगवाही देखो गंगाय मुना का पानी देता अगवाही देखो गंगाय मुना का पानी चलो आज सुनाए तुमको महाभारत की कहानी देता गवाही देखो गंगाय मुना का पानी महाभारत की कहानी